जय श्री राम। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube channel पर। मैं पंडित आशीष शर्मा लेकर आया हूं मासिक राशिफल। साल का पहला महीना यानी January 2022 का महीना तुला राशि वालों के लिए कैसा रहने वाला है उसके बारे में हम विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे। सभी नौ ग्रह सूर्य से लेकर राहु केतु तक आपकी राशि के किस किस भाव में भ्रमण कर रहे हैं, कब राशि परिवर्तन करेंगे, कब उनका आपके लिए कैसा परिणाम होगा, ग्रहों की युति, ग्रहों की स्थिति और ग्रहों की दृष्टियों का आपके जीवन पे क्या प्रभाव पड़ने वाला है उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। यह राशिफल है। राशिफल यानी राशि के आधार पर देखे जाने वाला gochar, यानी आपकी कुंडली में अगर चंद्रमा तुला राशि में बैठा है या आपका बोलता नाम तुला राशि के आधार पर है तो यह वीडियो आपके लिए है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे ग्रहों की गोचरीय स्थिति 1 January 2022 को प्लेनेटरी पोजीशंस कहाँ चल रही है आपकी राशि से। अब इस राशि की प्लेनेटरी पोजीशंस आपको कैसा परिणाम देने वाली है, उस परिणाम में सबसे पहले हम बात करेंगे सूर्यदेव के बारे में कि सूर्यदेव आपकी राशि से एकादश के मालिक हैं, यानी लाभ प्राप्त कराना, पैसे देना, इनकम, सोर्स ऑफ इनकम देना, आपके द्वारा की गई मेहनत का फल देने का जो दायित्व है या उत्तरदायित्व है, जो भार संभाले हुए हैं वो सूर्यदेव संभाले हुए हैं। जब ये सूर्यदेव एकादश भाव का मालिक होकर राशि से तीसरे घर में चलता है तो तीसरा घर हिम्मत और साहस, सहजता के लिए जाना जाता है कि व्यक्ति अपने जीवन में लाभ प्राप्त करने के लिए लगातार योजनाबद्ध है, वह किसी न किसी प्रकार के कार्य में लगा हुआ है, उसके लिए वह यात्राएं कर रहा है, अपने आस पड़ोस से मित्रों के साथ मिलकर सलाह लेकर काम कर रहा है। एकादशेश का तीसरे घर में transit होना इस बात को भी दर्शाता है कि व्यक्ति टूर से, ट्रैवलिंग से, यात्राओं के द्वारा या कभी-कभी स्थान परिवर्तन करके लाभ ले सकता है। सूर्यदेव 14 जनवरी को राशि परिवर्तन करेंगे और उसके बाद ये मकर राशि में आएंगे। मकर राशि में सूर्य का आना मकर संक्रांति होती है, यानी शनि की राशि में, शत्रु की राशि में सूर्य का आना। इसलिए लोग बाग शनि से संबंधित दान पूजा पाठ करते हैं, तो आप भी शनि से संबंधित दान पूजा पाठ अवश्य कर सकते हैं मकर संक्रांति वाले दिन। अब सूर्य आपकी राशि से चौथे घर में भ्रमण करेगा, जहां पर चतुर्थ शनि अच्छी स्थिति में बैठे हुए हैं, मजबूत होकर बैठे हैं। वहां पर सूर्य आएंगे। एकादशेश का केंद्र में जाना अच्छा होता है, लेकिन ये समय थोड़ा सा मदर की हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता। जब सूर्य राशि से चौथे घर के अंदर आते हैं तो यह स्थिति, क्योंकि चतुर्थेश चौथे घर में है और शनि और सूर्य का मिलन शास्त्र में अगर प्रोफेशनली देखें तो मजबूत माना जाता है। कहा जाता है कि शनि सूर्य अगर gochar में संबंध बनाएं या ऐसी स्थितियों में केंद्र या त्रिकोण में खासतौर पे चौथे या दसवें में बनाए तो ये प्रोफेशनली अच्छा होता है, क्योंकि चौथे से बैठ के दोनों ग्रह दसवें को देखते हैं और दशम में स्थित हो तो दशम भाव प्रभावित होता ही है। तो सूर्य की ये स्थिति अपने आप में बेहतर है, क्योंकि शनिदेव यहाँ पहले से विराजमान है। इसका मतलब चौदह तारीख के बाद स्थिति पॉजिटिव है, सिर्फ मदर की हेल्थ के लिए कॉम्बिनेशन अच्छा नहीं। मंगल के बारे में बात करेंगे कि मंगल एक ऊर्जावान ग्रह है। आपकी राशि से दूसरे घर यानी बोलचाल, पैसा, कुटुंब, धन, वाणी सब दूसरे घर से देखी जाती है। सप्तम भाव पद प्राप्ति, सामाजिक स्थिति, पदवी, प्रमोशंस, कहाँ पे आप काम कर रहे हैं, वहाँ माहौल कैसा है, एवं पत्नी या पति के लिए जाना जाता है। अब सप्तम भाव और दूसरे घर का मालिक जो मंगल है वह राशि से दूसरे घर में स्वराशि का होके बैठा है। अच्छी बात है, केतु के साथ बैठा है। केते कहते हैं कुजवत केतु, केतु ऐसा ही स्वभाव करते हैं जैसे मंगल करते हैं। अब मंगल स्वग्रही हो या मंगल उच्च हो या कोई भी ग्रह स्वग्रही या उच्च का होके बैठा हो और केतु के साथ हो तो वह जिस भाव में होता है उसमें एक बढ़ावा देता है। धन भाव में मंगल केतु के साथ विजय पताका लहराएगा, इसका मतलब ये कॉम्बिनेशन धन के लिए अच्छा, वाणी के लिए अच्छा, आपकी बोलचाल से लोग प्रभावित होंगे, उसके लिए अच्छा होता है। मंगल की चौथी दृष्टि पंचम भाव पे आती है, जो शिक्षा के लिए अच्छी होती है, योजनाओं के लिए अच्छी होती है, धन देने के लिए अच्छी है। तो वहीं मंगल की आठवीं दृष्टि नवम पे है, जो अचानक से कोई बड़ा लाभ या भाग्य में परिवर्तन या भाग्य में उछाल के लिए जाना जाती है। मंगल स्वराशि के होकर बैठे हुए हैं, इसलिए यह स्थिति धन के संदर्भ में अच्छी है, लेकिन ये स्थिति विवाह से संबंधित कोई ज़्यादा अच्छी नहीं मानी जाती है। यानी जो लोग विवाह की चिंता कर रहे हैं कि मेरा विवाह कब होगा, तो उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशन अच्छा नहीं है। बाकी रिलेशनशिप्स वाइज देखें तो अच्छा है। अब मंगल देव क्या करेंगे, लगभग 16 जनवरी के आसपास यहाँ से राशि परिवर्तन करेंगे। राशि परिवर्तन कर करके धनु राशि में आ जाएंगे। मंगल देव धनु राशि में बैठ के भाग्य स्थान को दृष्टि देंगे, दशम स्थान को दृष्टि देंगे और चौथे स्थान को देंगे। पहले तो तीसरे घर यानी साहस के घर में मंगल जैसा ग्रह आपको योजनाएं बनाने में आगे बढ़ाता है। आप मेहनत करते हैं, यात्राएं करते हैं और स्वयं अपनी मेहनत से कुछ खोजबीन कर निकाल के लाते हैं, वह योग मंगल से संभव है। मंगल का भाग्य और दशम से संबंध आपके भाग्य के लिए अच्छा, आपके सोर्स ऑफ इनकम के लिए अच्छा, आपके कार्य के लिए अच्छा। ऐसे में यदि मंगल से संबंधित दशा अंतर्दशा आपकी कुंडली में चल रही है तो समझ लीजिएगा मंगल आपके लिए एक प्रबल और अच्छा योग बना रहे हैं। बुध एक व्यापारी ग्रह है, वाणिज्य है, लेखा जोखा रखने वाला है, शिक्षा का कारक कहलाता है। जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए बुध बहुत ज़रूरी अच्छा होना चाहिए। बुध आपकी राशि से भाग्येश है, भाग्येश का केंद्र में चलना अच्छा माना जाता है। साथ ही साथ केंद्र के मालिक शनि के साथ चलना भी अपने आप में एक अच्छा ही योग है, क्योंकि यहाँ भाग्येश का योग कारक शनि से संबंध बनके एक राजयोग बन रहा है। तो बुध अपने आप में व्यापारिक स्थितियों के लिए बेहतर हैं। अब ये बुध भी राशि परिवर्तन कर जाएंगे लगभग लगभग चौदह जनवरी के आसपास, और राशि परिवर्तन करके कहाँ पहुँचेंगे ये बुध राशि से पंचम में।
यानी एक त्रिकोण नवम भाव के मालिक पहुंच जाएंगे राशि से पंचम के अंदर। त्रिकोण का त्रिकोण भावों में जाना लक्ष्मी योग कहलाता है। ये शनि की दूसरी राशि होगी जहां पे बृहस्पति जैसे सौम्य ग्रह विराजमान है। इसका मतलब बृहस्पति धन के कारक, बुध भाग्येश, दोनों लक्ष्मी स्थान में बैठे हैं और पंचम भाव से बैठकर दोनों ग्रह एक साथ दृष्टि भी देंगे आपकी राशि से एकादश को, यानी सोर्स ऑफ इनकम देने वाला ग्रह हो गया बुध, और बुध अच्छी ही स्थिति में विराजमान है। वहीं आप बृहस्पति को देखिएगा कि बृहस्पति उस दौरान शतभिषा नक्षत्र के अंदर transit करेंगे। शतभिषा नक्षत्र राहु का नक्षत्र है और राहु कहाँ है? राहु उच्चस्थ अवस्था में आपकी राशि से अष्टम में चल रहे हैं, शुक्र की राशि में चल रहे हैं। और बृहस्पति कहाँ है? बृहस्पति धन कारक ग्रह है। कहने को तुला राशि वालों के लिए बृहस्पति को शत्रु ग्रह माना जाता है, लेकिन स्वभाव से सौम्य ग्रह हैं बृहस्पति, स्वभाव से बेहतर हैं, नेचुरल बेनिफिक हैं, यानी ये वो ग्रह है जहां बैठे जहां देखे नुकसान नहीं करता। अगर वो तीसरे घर का मालिक है तो एफर्ट्स देगा, अगर वो छठे घर का मालिक है तो आपको जीवन में पद प्राप्ति, प्रमोशन, तरक्की देगा। तो उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशन अच्छा हो गया जो आपको जीवन में कुल मिलाकर अच्छे सुख सहयोग देने में सक्षम हो रहा है। वहीं आप देखिएगा कि बृहस्पति की दृष्टि, पहले तो बृहस्पति बुध के साथ संयोग हो जाएंगे, फिर बृहस्पति नवम भाव, एकादश भाव और लगन को दृष्टि देंगे, यानी राशि को दृष्टि देंगे। इसका मतलब बृहस्पति की स्थिति भी अच्छी है, बृहस्पति धन के कारक भी हैं और ये बृहस्पति राशि से पंचम, नवम आदि पर दृष्टि भी डाल रहे हैं। इसका मतलब ग्रहों की स्थिति, ग्रहों की योजना, ग्रहों की जो स्ट्रेंथ है वो आपके लिए मजबूत है, बृहस्पति आपके लिए बेनिफिक ही रहेंगे। बात करते हैं शुक्र की। शुक्र राशि के ही मालिक हैं। राशि का मालिक अगर ब्रह्मांड में वक्री हो जाए और अच्छे स्थानों में वक्री हो, यहाँ तीसरे घर में वक्री है, वक्री ग्रह के अंदर एक अतिरिक्त बल बढ़ता है जिसको हम कहते हैं चेष्टा बल। चेष्टा बल यानी प्लेनेट सूर्य से दूर हो गया है, जिसके कारण वह वक्री हो गया और वक्री होकर वह ग्रह अपनी स्ट्रेंथ को बढ़ा रहा है। राशि का मालिक तीसरे घर में जा रहा है, तीसरे में बैठ के भाग्य स्थान को दृष्टि दे रहा है, यानी व्यक्ति पूरे मन से अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए लगा हुआ है। व्यक्ति पूरे मन से अपनी योजनाओं में लगा हुआ है, व्यक्ति पूर्ण मन से मेहनत कर रहा है और जीवन में आगे बढ़ रहा है। क्योंकि शुक्र को सौंदर्य का कारक कहा जाता है, भौतिक सुखों का कारक कहा जाता है, विवाह के सुख देने वाला कारक कहा जाता है। तो शुक्र की ये स्थिति प्रबल है, शुक्र की ये स्थिति मजबूत है। इसका मतलब शुक्र तीसरे घर में बैठ के जब भाग्य स्थान को दृष्टि देंगे और उस दौरान आप देखिएगा कि तीसरे घर जिसमें वे बैठे हैं उसके मालिक कौन है? बृहस्पति हैं। वो बृहस्पति कहाँ चलेंगे? पंचम में। शुक्र कहाँ देख रहे हैं? नौवें घर को। नौवें घर के मालिक कौन है? बुध। वो कहाँ चलेंगे? पंचम में। यानी शुक्र के साथ बुध और बृहस्पति भी उसको सहयोग दे रहे हैं। इसका मतलब आपके शुक्र वक्री होकर भी मजबूत हैं और प्लेसमेंट से भी मजबूत हैं।
यानी ऐसे में शुक्र की, बुध की, शनि की, इनसे संबंधित दशा अंतर्दशा आपको हो तो आपके लिए और ज़्यादा बेहतर योग हो जाता है। शनिदेव, शनिदेव यहाँ चतुर्थेश होके चौथे ही घर में, शुरुआत में बुध उनके साथ चलेंगे तो ये अच्छे रहेंगे, बाद में बुध का परिवर्तन हो जाएगा, बुध आएंगे पंचम भाव में, पंचम भाव में भी शनि की राशि है, यानी दो सौम्य ग्रह है, दो एक अच्छे ग्रह है, बृहस्पति और बुध, जो कि शिक्षा और ज्ञान, शिक्षा और विद्या के कारक बृहस्पति और बुध हैं। कहाँ बैठे हैं? पंचम भाव के अंदर, यानी ये कॉम्बिनेशन शिक्षा के लिए अच्छा, बुद्धि के लिए अच्छा, ज्ञान के लिए अच्छा है, एजुकेशन के पर्पज से अच्छा है, एजुकेशन में प्राप्ति कराने के लिए अच्छा है। यानी ये समय उन लोगों के लिए अच्छा है जो पढ़ रहे हैं, जो क्वालिफिकेशन कर रहे हैं, किसी न किसी प्रकार का कोर्स कर रहे हैं, कोई सफलता प्राप्त करना चाहते हैं, उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशंस लगातार बेहतर हैं। यहाँ शनि भी फायदे में ही है और शनि की जो दूसरी राशि है मूल त्रिकोण राशि, पंचम भाव यानी राशि से पंचम, उसमें बुध और बृहस्पति का संयोग भी बना हुआ है। तो ये कुल मिला के एक बहुत अच्छा सिचुएशंस आपके सामने दिखाई दे रही है, यानी प्लेनेटरी पोजीशंस फेवर में है। शनि भी मजबूत, शनि की राशियां भी मजबूत, शनि की दृष्टियां भी मजबूत ही यहाँ कहलाई जाएंगी। तो कुल मिला के कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है। इस महीने कोई भी प्लैनेट्स आपके लिए ऐसा नहीं है जो नुकसानदायक हो। जब जब ग्रह राशि परिवर्तन करेगा तो वह आपके लिए एक पॉजिटिव एस्पेक्ट ही लाएगा, आपके लिए एक पॉजिटिव स्थिति को ही पैदा करने वाला होगा। तो ये था एक राशिफल, तुला राशिफल, कि तुला राशि वालों के लिए January 2022 का महीना कैसा रहेगा, ग्रहों की स्थिति आपके लिए किस प्रकार का परिणाम लेकर आ रही है, उसके बारे में हमने विस्तृत रूप से चर्चा की है। फिर से नए विषय के साथ आपके सामने हाजिर होऊंगा मैं, तब तक के लिए बने रहिएगा मेरे साथ। जय श्री राम।